Good morning all of you. How are you? I hope all are you well and fine children. Children आज मैं आपका एनुअल का जो कोर्स है उसमें चैप्टर ट्वेंटी थ्री सिमिली है, मैं वो आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। तो सभी बच्चे अपनी बुक को ओपन करेंगे और समझेंगे कि सिमिली होती क्या है। ठीक है। Simile is a comparison between two things. The comparison is indirected indirectly by the word like और एज। बच्चों सिमिली में क्या होता है, किन्हीं दो चीज़ों में कंपैरिजन किया जाता है और ये कंपैरिजन एज या लाइक के द्वारा किया जाता है, यानी कि उसमें एज या लाइक का यूज़ होता है सिमिली में। किन्हीं दो चीज़ों को उसके अकॉर्डिंग बताया जाता है, उसकी तुलना की जाती है। ठीक है, जैसे कि एज ब्लैक एज कोयल, कि इतना काला जैसे कि कोयला, जैसे हम बोलते हैं ना कि वो इतना काला है जैसे कि कोयला, या उल्टा था वैसे बोलते हैं ना, तो इन्हें सिमिलीज बोला जाता है। As proud as a peacock, as proud as a peacock, as blind as a bat. तो यहाँ पर एज एज लाइक का यूज़ किया जाता है। मेन आपकी जो एक्सरसाइज है नीचे है, आप इसे देखेंगे। एक तो हमें इस लाइंस को रीड करना है, उसके बाद अंडरलाइन करनी है सिमिलीज पर। She sways like a flower, तो यहाँ पर स्वेज, स्वेज क्या है, फ्लावर के जैसा है, तो यहाँ पर she sways like a flower हमारी सिमिली है, इस पर हमें अंडरलाइन करना है। She skims like a bird, तो यहाँ पर स्किम्स लाइक अ बर्ड है, तो इसको हमें अंडरलाइन करना है, ये हमारी सिमिली है। They were as swift as a river और स्पार्कलिंग लाइक स्टार्स, यहाँ पर टू सिमिलीज हैं, as swift as a river और स्पार्कलिंग लाइक स्टार्स, इन दोनों सिमिलीज पर हमें अंडरलाइन करनी है। अब नीचे फिलअप्स हैं जो हमें करने हैं। As black as a coal, as firm as a rock, as old as hills, as white as snow, as dry as dust, as heavy as lead, as proud as lion भी लिख सकते हैं, पिकॉक भी लिख सकते हैं। यानी कि जो मैंने लिखा है इसके अकॉर्डिंग आप इसमें अपनी तरफ से भी, जैसे कहावतें हैं, कई कुछ कहते हैं, कई कुछ कहते हैं, तो ये कहा वो एक तरह की सिमलीज ही हैं, तो इसमें आप अपनी तरफ से भी कुछ वर्ड्स उसके जैसे लिख सकते हैं। ठीक है, जैसे एज प्राउड एज लॉयन मैंने लिखा है, आप एज प्राउड एज पिकॉक भी लिख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि दोनों हमारे लिए गर्व की बातें हैं। As fast as the air, तो इस तरह इस सिमलीज को आपने फिल करना है और इसे प्रैक्टिस करनी है अपने एग्जाम्स के लिए। छोटा सा ही चैप्टर है, ठीक है, और बहुत इजी भी है, तो आप इसे बड़े ध्यान से करें और एग्जाम्स के लिए इसकी प्रिपरेशन करें। Thank you, have a nice day.